नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो है कि हमारा जो capacitor है circuit में लगे लगे कैसे फट जाता है और कैसे हम उसको पहचान सकते हैं कि वो circuit जो है हमारा ख़राब हो गया है। तो देखिए, आपको जो है capacitor कुछ इस तरीके से मिलेंगे। तो ये देखिए, ये capacitor जो है देखिए देखने में एकदम सही है बिल्कुल, ये देखिए, लेकिन इसके अंदर क्या हुआ, ये हीट होने के कारण देखिए यहाँ पर हीट हुआ और यहाँ पर देखिए ये इसकी जो ऊपर का कवर है ये जल चुका है देखिए। तो ये इस तरीके से ख़राब हुआ है, यानी कि इसके ऊपर इतना ज़्यादा circuit में या तो लोड आ गया था या इससे आगे कोई circuit लगा हुआ था वो शॉर्ट हो गया था। तो शॉर्ट होने के कारण जो है इस capacitor पे लोड पड़ गया और ये हीट हो गया। तो हीट होने के कारण ये capacitor देखिए ख़राब हो गया। तो एक तो ये हो गया। दूसरा capacitor आपका इस तरीके से फटता है कि वो आपको दिखाई दे जाता है। ये देखिए, ये यहाँ से भी फट गया नीचे से और ये देखिए ऊपर से फूल चुका है। तो दूसरा capacitor आपका इस तरीके से भी यहाँ पर ख़राब हो जाते हैं। तो सबसे पहले आप capacitor पे ध्यान दें जब कोई circuit सही कर रहे हैं कि वहाँ पर कोई circuit ख़राब तो नहीं। अब देखिए ये capacitor है, ये देखिए फूल चुका है ऊपर से, तो इसका मतलब ये ये ख़राब हो चुका है और वीक हो चुका है, यानी कि जितनी इसकी कैपेसिटी थी उतना उतने से ज़्यादा ये यूज हो गया और ये वीक हो गया। वीक होने के कारण ये सिर्फ अगर कुछ दिन और लगा रहता तो ये फट जाता। तो इसलिए देखिए यहाँ पर देखिए इस तरीके से ये निशान आ गया है। तो इस तरीके से आप पहचान सकते हैं कि capacitor ये ख़राब हो चुका है। अब देखिए मेरे पास ये एक टीवी की किट है। अब यहाँ पर देखिए ये जो देखिए दो, दो capacitor जो लगे हुए हैं, ये देखिए ये एकदम इस तरीके से अगर मैं इसके ऊपर हाथ लगाऊंगा तो एकदम सही है, लेकिन ये वाला जो capacitor है ये फूला हुआ है ऊपर से। इस तरीके से आप अगर हाथ लगाएंगे तो आपको दिखाई देगा ये फूला हुआ है, यानी कि ये capacitor जो है वीक हो चुका है और इसको आपको चेंज करना पड़ेगा। तो और देखिए यहाँ पर capacitor जो है आपका फटता किस कारण है वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए मेरे पास ये एक चवालीस चालीस की किट है। यहाँ पर आपको सबको पता होगा कि चवालीस चालीस की किट के अंदर जो है बारह वोल्ट की सप्लाई जाती है जो हमारे Transformer से जाती है। लेकिन यहाँ पर बारह वोल्ट की अगर सप्लाई जाती है तो यहाँ पर देखिए capacitor कितने वोल्टेज का लगाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए capacitor लगाया जाता है पच्चीस वोल्ट का, यानी कि जितनी वोल्टेज आपकी यहाँ पर आ रही है उससे डबल का capacitor लगाया जाता है। तो ये चीज़ हमेशा याद रखें कि जब कोई capacitor का हम यूज करते हैं तो वहाँ पर जितनी वोल्टेज आती है उतनी से ज़्यादा का वोल्टेज का हमें capacitor लगाना होता है। अब देखिए यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है बारह वोल्ट। तो बारह वोल्ट को देखिए हम ट्रैक करते हुए जाते हैं तो बारह वोल्ट पे देखिए ये वाला capacitor लगा हुआ है, ये रहा। अब यहाँ पर देखिए हम देखते हैं इसकी वोल्टेज जो है कितनी है। तो देखिए बारह वोल्ट का capacitor है लेकिन यहाँ पर वोल्टेज है पच्चीस, यानी कि आपको वोल्टेज को डबल करके ही लगाना है। और एक capacitor जब फूलता है आपका, जब उस पर ज़्यादा लोड हो जाता है या उसकी mfd बहुत ज़्यादा कम होती है तो उस capacitor को आप चेंज कर सकते हैं। और आप कभी भी किसी circuit में अगर आपका capacitor आप लगा रहे हैं, बार बार वहाँ पर फट रहा है वो capacitor, तो उसकी वोल्टेज को आपको बढ़ा देना है। यानी कि जैसे कि एक सोलह वोल्टेज का capacitor लगा हुआ है और यहाँ पर अगर ये मेरा capacitor बार बार फट रहा है ये 16 वोल्ट का लगा हुआ है और 12 बार अगर ये capacitor मेरा फट रहा है तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, वोल्टेज को बढ़ा दूंगा। यहाँ यहाँ पर पहले वोल्टेज को चेक करूँगा कि वोल्टेज कितनी आ रही है और capacitor को उस वोल्टेज से डबल कर दूंगा। यहाँ पर अगर 16 वोल्ट का capacitor फट रहा है तो यहाँ पर हम 25 वोल्ट का capacitor भी लगा देंगे तो काम कर जाएगा और वो नहीं फटेगा। अब देखिए जितने भी ऑडियो सेक्शन के अंदर जो capacitor यूज होते हैं वो सारे देखिए 50 वोल्ट के होते हैं। ये देखिए, तो ये सारे 50 वोल्ट के इसलिए होते हैं दोस्तों, इनको लॉन्ग टाइम के लिए बनाया जाता है कि दो से तीन साल चार साल तक ये चलते रहें। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि capacitor जब एक से दो साल तक कुछ वीक हो जाते हैं तो वीक होने के कारण अब जैसे कि ये देखिए 50 वोल्ट का है तो ये सिर्फ 40 वोल्ट का ही रह जाएगा। अगर दो से तीन साल ये, ये यूज में आ गया तो यहाँ पर ये 40 वोल्ट का हो जाएगा और इसकी mfd भी थोड़ी सी कम हो जाएगी। तो इस तरीके से जो है capacitor हमारे धीरे धीरे डिस्चार्ज होते रहते हैं और जो उनकी वैल्यू है वो भी कम होती रहती है। तो इसलिए यहाँ पर ज़्यादा वोल्ट का capacitor लगाया जाता है जिससे कि वो दो से तीन साल चार साल तक चल जाए। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।